दोस्तों, आज हम एक ऐसी वैकेंसी के साथ आए हुए हैं जहां पे ऑल ओवर इंडिया के कैंडिडेट जो है दसवीं पास वाले अप्लाई कर सकते हैं। तो इसका फॉर्म कैसे फिलअप करना है, पूरा प्रोसेस जो आपको यहाँ पे हम बताएंगे। सबसे पहले दोस्तों मैं बता दूं, ये जो वैकेंसी है Border Roads Organization Pune के लिए वैकेंसी आई है, जहाँ पे दोस्तों ऑल इंडिया मेल्स कैंडिडेट जो है फॉर्म के लिए एलिजिबल हैं। तो फॉर्म को फिलअप करके बताएंगे। उससे पहले दोस्तों इसके रिगार्डिंग जितनी भी इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन है, जैसे कि क्या सिलेक्शन प्रोसीजर है, क्या एग्जामिनेशन पैटर्न रहेगा, कहाँ पे भेजना है फॉर्म को, सारा डिटेल जो इस वीडियो में आपको बताऊंगा। तो बने रहिए आप हमारे साथ। वीडियो पसंद आता हो दोस्तों जरूर लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा। चलिए स्टार्ट करते हैं। तो चलिए दोस्तों बात करते हैं। सबसे पहले हम जनरल इंस्ट्रक्शन के बारे में बात करेंगे। तो यहाँ पे देखिए मेल कैंडिडेट ही सिर्फ फॉर्म को फिलअप कर सकते हैं, और दूसरी बात ये कि सिटीजन ऑफ इंडिया जो है वही कैंडिडेट यहाँ पे एलिजिबल हैं। जितना भी इसमें रिटन टेस्ट, ट्रेड टेस्ट जो भी है, ये सब जो है आपका यहाँ पे होगा, दिया गया है। पुणे में जो है इसका जितना भी सेट टेस्ट वगैरह है, एग्जामिनेशन वगैरह है, सब यहाँ पे ऑर्गेनाइज कराया जाएगा। इसके बाद दोस्तों ये जो फॉर्म है आपका ऑफलाइन है, इसको फॉर्म को ऑफलाइन फिलअप करके मैं आपको बताऊंगा कैसे फिलअप करना है। तो इस एड्रेस पे जो है पहुंच जाना चाहिए, आप जो है स्पीड पोस्ट के माध्यम से इसको भेज सकते हैं। इसके बाद दोस्तों यहाँ पे कौन कौन से कैंडिडेट जो है फॉर्म को फिलअप कर सकते हैं, जैसे कि वीडियो की स्टार्टिंग मैंने बताया, यहाँ पे जो है आपके दसवीं पास के कैंडिडेट जो है एलिजिबल हैं। यहाँ पे जो है 400 से ज़्यादा वैकेंसीज आई हुई है, और यहाँ पे जो एज लिमिट वगैरह दिया गया है, देखिए यहाँ पे पहले पोस्ट के नाम में बात कर लेते हैं। तो मल्टी स्किल्ड वर्कर के लिए अठारह से पच्चीस साल और multi skilled worker nursing assistant के लिए अठारह से लेकर सत्ताईस साल के कैंडिडेट जो यहाँ पे फॉर्म के लिए एलिजिबल हैं। इसके बाद दोस्तों यहाँ पे बाकी जो रिलैक्सेशन होता है, जैसे ओबीसी को तीन साल और एससी एसटी को पाँच साल जो है दिया जाता है, वो यहाँ पे दिया जाएगा। इसके बाद दोस्तों अगर आपके पास कुछ सर्टिफिकेट वगैरह है, तो जैसे एनसीसी वगैरह, तो उसका अलग से आपको प्रेफरेंस मिलेगा। यहाँ पे दोस्तों आपको एप्लीकेशन फ़ी जो है पचास रुपये का पेमेंट करना है। तो पेमेंट करने के लिए आप जो है डायरेक्टली ऑनलाइन पे क्लिक कर सकते हैं। ये लिंक है, इस लिंक पे आप जब क्लिक करते हैं तो देखेंगे दोस्तों, जैसे आप इस लिंक पे क्लिक करते हैं तो यहाँ पे पेमेंट करने के लिए एस बी आई के थ्रू आप यहाँ से पेमेंट कर सकते हैं। तो सबसे पहले यहाँ पे टिक करना है, इसको प्रोसीड करना है। प्रोसीड करने के बाद दोस्तों यहाँ पे क्या होगा, देखिए अपने आप यहाँ पे आ गया GREF Centre Pune. अब यहाँ पे पेमेंट करने के लिए आपको जो है यहाँ पेमेंट गेट पे सेलेक्ट कीजिए रिक्रूटमेंट फ़ी। इसके बाद यहाँ पे जैसे सेलेक्ट करेंगे तो यहाँ पे आपको अपना नाम लिखना पड़ेगा, फादर का name, nationality, date of birth, mobile number. इसके बाद यहाँ पे जो है address, state, pin code, Aadhaar number, advertisement number. तो एडवर्टीजमेंट नंबर जो इसका है ये आपको यहाँ पे लिखना पड़ेगा, तो वो लिखना पड़ेगा। इसके बाद दोस्तों यहाँ पे आपको कौन सी ट्रेड के लिए आप अप्लाई कर रहे हो उसका नाम लिखना पड़ेगा, कितना रुपए का एप्लीकेशन फ़ी है, जैसे पचास रुपये का है तो पचास रुपये यहाँ पे लिखना पड़ेगा। ये सब करने के बाद दोस्तों यहाँ पे देखेंगे बाकी डिटेल पूछी गई है, जैसे नाम पता वगैरह पूछा गया है, और ये कैप्सा कोड है ये डाल देंगे यहाँ पे और सबमिट कर देंगे। तो आपका जो पेमेंट है उसमें आपका डेबिट कार्ड, एटीएम वगैरह से आप पेमेंट कर सकते हैं। वहाँ पे दोस्तों आपका एक स्टेटमेंट या फिर ट्रांजैक्शन नंबर जो है जनरेट होगा, वो ट्रांजैक्शन नंबर जो है आपको लिख लेना है या फिर रखे रहना है, इसका प्रिंट आउट भी रख लेना है। अब चलिए बताते हैं फॉर्म को कैसे फिलअप करना है।
तो फॉर्म को फिलअप करने के लिए सबसे पहले ये जो आपको ये पूरा फॉर्म दिख रहा है, इसको क्या करना है, आपको प्रिंट आउट ले लेना है। प्रिंट आउट लेने के बाद दोस्तों आप इसको चाहे black and white print out ले सकते हैं, चाहे आप कलर चाहें तो कलर प्रिंट आउट ले सकते हैं। अब देखिए ये जो प्रिंट आउट फॉर्म है, ये पूरा फॉर्म देख लीजिए, यहाँ पे एडमिट कार्ड भी आपका दिया गया है। ये यहाँ तक जो है आपको प्रिंट आउट कराना है। ये एडवर्टीजमेंट नंबर, ये देखिए, ये इसका एडवर्टीजमेंट नंबर है इस वैकेंसी का, और यहाँ तक एडमिट कार्ड तक, यहाँ तक जो है आपको प्रिंट आउट करा लेना है। प्रिंट आउट कराने के बाद दोस्तों आपको जो है ये फॉर्म को अपने हाथों से फिलअप करना है। तो देखिए कैसे स्टेप बाय स्टेप यहाँ पे फिलअप करेंगे, पूरा ध्यान से सुनेगा, पूरा वीडियो देखेगा तभी जो आपको यहाँ पे समझ में आएगा। तो सबसे पहले दोस्तों यहाँ पे जो है आपको अपना पोस्ट नंबर लिखना है। जी हाँ दोस्तों, यहाँ पे आपको पोस्ट नेम ऑफ पोस्ट लिखना है कि कौन सी पोस्ट के लिए अप्लाई कर रहे हैं। ध्यान रखिएगा दोस्तों, जितना भी आप यहाँ पे लिखेंगे अपने हाथों से ब्लैक ब्लू पेन का यूज़ कर सकते हैं और आपको जो है कैपिटल में लिखना पड़ेगा, कैपिटल लेटर में यहाँ पे लिखना है। इसका दोस्तों यहाँ पे जो है आपको फ़ोटो जो है चिपकानी है और फ़ोटो जो है तीन मंथ से पुरानी ज़्यादा नई नई फ़ोटो नहीं चाहिए आपकी, मतलब लेटेस्ट की खिंचाई हुई फ़ोटो जो है यहाँ पे अपलोड करना है या फिर यहाँ पे चिपकाना है। इसका दोस्तों यहाँ पे serial number for the post in advertisement, तो यहाँ पे जब आप इसका एडवर्टीजमेंट देखते हो तो उसका सीरियल, तो यहाँ पे दोस्तों जैसा कि मैंने बताया कि सीरियल नंबर लिखना है पोस्ट जो भी एडवर्टीजमेंट है, तो दो ही पोस्ट निकल रखी है। पहला तो है आपका स्किल्ड वर्कर के लिए, दूसरा जो है नर्सिंग स्टाफ के लिए। तो आपको जो है यहाँ पे वन या फिर टू में जवाब देना है या फिर लिखना है। तो आप अगर पहली वाली पोस्ट अप्लाई कर रहे हैं तो आपको यहाँ पे वन नंबर लिखना है, अगर दूसरी पोस्ट नर्सिंग स्टाफ के लिए अप्लाई कर रहे हैं तो यहाँ पे टू लिखना है। इसका दोस्तों ये जो कंट्रोल नंबर है इसको आप छोड़ देंगे, ये ऑफिशियल यूज़ के लिए है, ध्यान रखिएगा। और यहाँ पे फोटो वगैरह मैंने आपको बता दिया चिपकाना है और यहाँ पे साइन भी करना है, आधा फोटो यहाँ पे आप साइन ऐसे यहाँ पे डायरेक्टली कर सकते हैं। इसके बाद दोस्तों ये होने के बाद यहाँ पे देखिए, यहाँ पे जो है आपको कौन से Category से बिलोंग करते हो, जिस Category से आप बिलोंग करते हो उसको आप टिक कर दीजिए। और यहाँ पे देखिए दोस्तों सिग्नेचर का जो है आपको यहाँ पे सिग्नेचर जो है साइन करना है, जो भी आपका सिग्नेचर वगैरह होता है आपको इसके ब्लॉक के अंदर सिग्नेचर भी करना है। अब देखिए यहाँ पे वेटेज ऑफ मार्क्स, तो percentage of weightage marks in obtained in qualification plus additional claim. ठीक दोस्तों देखिए जैसे कि मैंने बताया वेटेज ऑफ मार्क्स पे देखिए यहाँ पे आपको क्या लिखना है। यहाँ पे मैंने देखिए लिख दिया है 70% मार्क्स। अगर आपका 75% मार्क्स है आपके टेंथ क्वालिफिकेशन में तो आप यहाँ पे लिख सकते हैं। अगर यहाँ पे कुछ बाकी ऑप्शन में नहीं है तो आप इसको छोड़ के टोटल यहाँ पे कर सकते हैं। इसका दोस्तों यहाँ पे माइनॉरिटी ग्रुप से आप बिलोंग करते हैं तो येस नो में जो जवाब देना है यहाँ पे अगर करते हैं तो आपको जो यहाँ पे टिक करना है, येस करके यहाँ पे टिक करना है। इकोनॉमिकली बैकवर्ड अगर आप हैं तो यहाँ पे येस नो में जवाब देते हैं। इसके दोस्तों आपको जो है यहाँ पे अपना नाम लिखना है इस प्रकार, जैसा कि मैं आपको यहाँ पे दिखा रहा हूँ, आप देख रहे हैं स्क्रीन में, मैं ये फॉर्म जो है फिलअप करके आप लोग के लाया हुआ हूँ। अब यहाँ पे देखिए, यहाँ पे जो है नाम लिख दिया है। अब यहाँ पे फादर नेम जो है मैं यहाँ पे लिख रहा हूँ। तो फादर नेम देखिए यहाँ पे देखिए नाम हो गया, यहाँ पे फादर का नाम हो गया। ये डालने के बाद देखिए कैपिटल लेटर में मैंने जो है यहाँ पे लिखा हुआ है। इसका दोस्तों यहाँ पे जो है डेट ऑफ बर्थ लिखना है आपको कुछ इस प्रकार। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे डेट ऑफ बर्थ भी लिखा हुआ है। इसका दोस्तों यहाँ पे जो है परमानेंट होम एड्रेस जो आपको यहाँ पे लिखना है। तो आपको जो है परमानेंट होम एड्रेस जो भी है आप कुछ इस प्रकार लिखेंगे। जैसे कि यहाँ पे देखिए, जैसे कि हमारे एक कैंडिडेट हैं जिन्होंने उड़ीसा का लिखा हुआ है, तो आपका जो भी एड्रेस है अपना पिन कोड, स्टेट वगैरह कुछ इस प्रकार। इसके बाद दोस्तों यहाँ पे आप नीचे आते हो तो यहाँ पे देखिए एप्लीकेशन फ़ी डिटेल पूछा गया है। जैसे कि वीडियो की स्टार्टिंग मैंने आपको पेमेंट करने का तरीका बताया था, तो वही जो है आप कौन से बैंक से पेमेंट किए हैं, आपका जो भी बैंक हो उसका नाम लिखना है। ऑनलाइन पेमेंट रेफरेंस नंबर जब आप उसका रिसिप्ट निकलता है या फिर जब भी आप पेमेंट करते हैं ऑनलाइन तो उसमें एक रेफरेंस नंबर होगा, वो रेफरेंस नंबर जो आपको यहाँ पे लिखना है और ट्रांजेक्शन डेट किस दिन को आपने ये पेमेंट किया है और यहाँ पे पचास रुपये अमाउंट आपको लिखना है। ये हो गया दोस्तों। अब इसके बाद दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हैं ये बाकी इन्फॉर्मेशन जो है आपको यहाँ पे टिक करना है। तो यहाँ पे देखिए अगर आप एक्स सर्विसमैन के सन हो या बेटे वगैरह हो तो आप येस नो में जो है यहाँ पे टिक कर सकते हैं। इसी प्रकार यहाँ पे पूछा गया रिटायर्ड किस आप किसी रिटायर्ड सर्विंग या फिर देख सकते हैं पर्सनल के जे आर ई एफ के रिटायर्ड पर्सन के बेटे वगैरह हो तो यस नो में जवाब दे सकते हैं। अगर आपके पास N C C B certificate है, N C C C certificate है, सी पी एल जम्मू कश्मीर के माइग्रेंट है या फिर स्पोर्ट्समैन पर्सन है, तो आप जो है यहाँ पे येस नो में जो है टिक कर सकते हो। ये होने के बाद दोस्तों यहाँ पे नीचे अगर आप आते हो तो यहाँ पे जो है ESSENTIAL QUALIFICATION पूछा गया है। तो अगर आपने दसवीं पास कर रखा तो यहाँ पे दसवीं पास ईयर ऑफ पासिंग कौन से बोर्ड से पढ़े हुए हैं, क्या सब्जेक्ट था, आप जो है जैसे मान लीजिए टेंथ लिखे हुए हैं तो टेंथ में आप साइंस यहाँ पे लिख सकते हैं। इसका दोस्तों आपका कितने मार्क्स ऑब्टेन किया, मान लीजिए आपने 500 में से मैक्सिमम मार्क्स जो है 500 था तो यहाँ पे जो है आपने 350 पाया तो यहाँ पे 350, यहाँ पे मैक्सिमम मार्क्स 500 और कितने परसेंटेज होते हैं वो यहाँ पे लिखना पड़ेगा। इसका दोस्तों ध्यान रखिएगा टेंथ की मार्कशीट भी आपको यहाँ पे अटैच करनी है। इसका दोस्तों अगर आपके पास कुछ टेक्निकल क्वालिफिकेशन है तो आप यहाँ पे लिख सकते हैं, अगर नहीं है इसको आप छोड़ दीजिए। इसके बाद दोस्तों यहाँ पे ड्राइविंग लाइसेंस के बारे में पूछा गया है, तो ड्राइविंग लाइसेंस वगैरह है आपके पास तो आप जो यहाँ पे मेंशन कर सकते हैं, जैसे कि लाइट मेटर जो एल एम वी व्हीकल होता है उसका, एच एम वी अगर है तो उसका यहाँ पे बताना है date of issue, issuing authority कब तक वैलिड है, ये सब जो है आपको यहाँ पे बताना है। ये सब करने के बाद दोस्तों यहाँ पे जो है अगर आपके पास कुछ एक्सपीरियंस वगैरह है तो आप यहाँ पे दे सकते हैं, बता सकते हैं, नहीं है तो छोड़ दीजिए। इसके दोस्तों यहाँ पे बी आर ओ वगैरह का अगर आपने एक्सपीरियंस वगैरह है तो आप यहाँ पे लिख सकते हैं, नहीं तो आप इसको भी छोड़ सकते हैं। इसका दोस्तों यहाँ पे डिक्लेरेशन है, इसको देख लीजिएगा। यहाँ पे जो है आप कहाँ से फॉर्म को फिलअप करें वो लिखिएगा, डेट लिखिएगा। यहाँ पे आपको लेफ्ट थंब इंप्रेशन जो है लगाना है। यहाँ पे जो है सिग्नेचर ऑफ कैंडिडेट आपका साइन जो है यहाँ पे होना चाहिए। ये होने के बाद आप जब जाते हैं तो यहाँ पे नीचे जाके देखते हैं यहाँ पे एडमिट कार्ड का सेक्शन है। तो यहाँ पे जो है आपको फ़ोटो जो है फिर से चिपकानी है और ये जो है इसको छोड़ देना है, ये ऑफिस यूज़ के लिए है। अब यहाँ पे जो है आपको अपना नाम लिखना है, आप सन ऑफ, यहाँ पे आपको फादर का नाम लिखना है। इसके बाद दोस्तों यहाँ पे जो है आपका अपना एड्रेस लिखना है, डिस्ट्रिक्ट, पिन कोड, तहसील, उत्तर प्रदेश, जो भी स्टेट वगैरह है वो लिखना है, पिन कोड वगैरह लिखना है। At the time of submission application form यहाँ पे आपको जो है सिग्नेचर करना है, यहाँ पे लेफ्ट थंब इंप्रेशन जो है लगाना है, अंगूठा लेफ्ट वाला लगाना है। अब यहाँ पे देखिए at the time of physical test, इसको आप छोड़ दीजिएगा, ये सब छोड़ दीजिएगा, बस यहाँ पे सबमिशन जब आप सबमिट करेंगे तब जो है यहाँ पे लगाना है, ये सब बाकी को आप यहाँ पे छोड़ देंगे, ठीक है। अब इसके बाद दोस्तों ये तो हो गया। अब इस फॉर्म को जो है आपको भेजना किस पर, यहाँ पे डॉक्यूमेंट भी आपको अटैच करने हैं, जैसे कि मैं बताया हूँ दसवीं की marksheet, education certificate, Aadhaar card की photo copy, latest passport size photo, अगर आपका कास्ट सर्टिफिकेट है तो वो, डोमिसाइल सर्टिफिकेट है ये, अगर एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट है तो ये जो है अपलोड करना है, मतलब अपलोड क्या है इसके साथ फॉर्म के साथ जो है डाल के देना है। इसके बाद दोस्तों आपको कुछ इस प्रकार लिफाफा लेना है। लिफाफा में देखिए जैसे कि मैंने यहाँ पे टॉप पे लिखा हुआ है application for the post, आप कौन सी पोस्ट है आप यहाँ पे लिख रहे हैं तो पोस्ट का नाम लिख देंगे। इसके बाद दोस्तों यहाँ पे जो है आपको मैट्रिकुलेशन परसेंटेज यानी कि टेंथ का आपको परसेंटेज लिखना है। और यहाँ पे देखिए टू में जो है कमांडेंट GREF Centre और ये भी जो भी है जो मैंने आपको वीडियो के स्टार्टिंग में दिखाया वो एड्रेस यहाँ पे लिखना है। इसके बाद यहाँ पे आपको अपना एड्रेस लिखना है कहाँ से आप भेज रहे हैं। तो इस प्रकार दोस्तों इसके अंदर जो डॉक्यूमेंट मैंने अभी आपको बताया वो सारे डॉक्यूमेंट और ये जो फॉर्म आपने फिलअप किया अभी ये सब डाल के आपको जो है इसको 23 मई 2022 से पहले जो है भेज देना है। तो इस प्रकार जो आपको इसको यहाँ पे फॉर्म को फिलअप करना है, हेल्पफुल रहा है। तो जितना भी स्टेप मैंने आपको बताया आशा करता हूँ ये वीडियो जो है आप लोग के लिए हेल्पफुल रहा है। मिलते हैं फिर नए वीडियो के साथ नई वैकेंसी के साथ। आज के लिए बस इतना ही। Thanks for watching and listening.